दोस्तों, ज़्यादातर लोगों को ये बात पता नहीं होगी कि Saving Bank Account के ब्याज पर भी आपको टैक्स देना पड़ता है। दोस्तों, यहाँ पर अगर आपका Saving Bank Account है, एक से ज़्यादा मल्टीपल बैंकों के अंदर, पोस्ट ऑफिस के अंदर अगर आपका Saving Bank Account है, तो यहाँ पर अगर आपको ब्याज दिया जा रहा है तो दोस्तों यहाँ पर आपको जो है टैक्स भी लगता है। दोस्तों, आज के इस वीडियो के अंदर हम आपको बताने जा रहे हैं Saving Bank Account के ब्याज के बारे में कि यहाँ पर Saving Bank Account का ब्याज पर कितना टैक्स लगेगा, क्या कोई टीडीएस है यहां पर Saving Bank Account के Interest पर आपको देना है। इसी के साथ साथ यहां पर जो बैंक है, जो पोस्ट ऑफिस है, क्या आपका टीडीएस डिडक्ट करती है, और दोस्तों यहां पर क्या डिडक्शंस, क्या एग्जम्पशन यहां पर आपको दिया जाता है। अगर आपने Saving Bank Account का जो Interest है, जो ब्याज आपको मिल रहा है, क्या छूट Income Tax के अंदर दी गई है, इसी के साथ कौन से टैक्स रेट के हिसाब से यहां पर आपके ब्याज पर टैक्स कैलकुलेट किया जाएगा। इसी के साथ यहां पर देखेंगे कि क्या कैलकुलेशन यहां पर होने वाली है, कितना ब्याज यहां पर जो है आपका टैक्सेबल होगा, कितनी आपको छूट मिलने वाली है। दोस्तों, इन सभी के बारे में आज के इस वीडियो के अंदर हम डिटेल डिस्कस करने वाले हैं कि Saving Bank Account का जो ब्याज आपको दिया जाता है बैंकों द्वारा, पोस्ट ऑफिस द्वारा, कोऑपरेटिव बैंक द्वारा, आपने एक बैंक में अकाउंट किया है, एक से ज्यादा बैंक में भी अकाउंट अगर किया है, इन सभी का ब्याज मिलाकर कितना टैक्सेबल होगा, कितना एग्जम्पशन मिलेगा, क्या सभी बैंकों का यहां पर जो ब्याज है सभी के यहां पर जो है यहां पर छूट मिलेगी या सभी बैंकों का मिलाकर यहां पर जो आपको छूट मिलने वाली है। तो इन सभी बातों के बारे में यहां पर हम डिस्कस करने वाले हैं। तो दोस्तों, आज का वीडियो आप सभी के लिए बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है। चैनल पर नए तो सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन पर नोटिफिकेशन पर क्लिक कर लीजिए ताकि आपको आने वाले सभी नोटिफिकेशन रिगार्डिंग हमारे वीडियोस रेगुलरली मिलते रहें। तो दोस्तों, आइए स्टार्ट करते अपने वीडियो को बिना देरी करते हुए। तो दोस्तों, आइए स्टार्ट करते अपने वीडियो को और बात कर लेते हैं Saving Bank Account पर मिलने वाला ब्याज क्या यहां पर आपके लिए टैक्सेबल होने वाला है। तो दोस्तों, यहां पर ध्यान रखिएगा, अगर आपके Saving Bank Account है, आपने एक बैंक में सेविंग अकाउंट करा है या एक से ज्यादा बैंक मल्टीपल सेविंग अकाउंट क्यों ना खुलवाए हैं, या फिर किसी पोस्ट ऑफिस में या कोऑपरेटिव बैंक के अंदर आपने अगर Saving Bank Account खुलवाए हैं और आपको यहां पर पूरे साल के अंदर ब्याज मिल रहा है, दोस्तों जो भी आपका ब्याज है, एक्यूमुलेटेड जो ब्याज मिल रहा है पूरे साल का, वो यहां पर आपके लिए टैक्सेबल होगा। तो दोस्तों, सबसे पहले यहां पर समझते हैं कि यहां पर किस रेट के हिसाब से आपका सेविंग बैंक का ब्याज जो है टैक्सेबल होने वाला है। दोस्तों, यहां पर जो सेविंग बैंक का ब्याज जो दिया जा रहा है वो Income Tax स्लैब रेट के हिसाब से यहां पर आपके लिए टैक्सेबल होगा। यानी आमतौर पर अगर आपकी एज 60 साल से कम है तो 2.5 लाख तक की बेसिक एग्जम्पशन रखी गई है, यानी 2.5 लाख तक आपको कोई भी टैक्स नहीं लगेगा। इसी के साथ अगर आप सीनियर सिटीजन है तो 3 लाख का बेसिक एग्जम्पशन है ओल्ड स्कीम के अंदर, और अगर आप सुपर सीनियर सिटीजन है तो उस केस में यहां पर 5 लाख तक का बेसिक एग्जम्पशन रखा गया है। दोस्तों, अगर आपका Saving Bank Account अगर आपकी इस एज के अंदर आता है, 60 के अंदर आता है या 60 से 80 या 80 से ज्यादा आता है, सुपर सीनियर सिटीजन जिन लोगों के लिए 2.5 लाख, 3 लाख और 5 लाख की स्लैब रेट है, इसके अंदर अगर आपका ब्याज होता है या फिर आपकी अन्य इनकम होती है तो बाकी की अन्य इनकम प्लस ब्याज अगर ढाई लाख से कम है या फिर तीन लाख से कम है या फिर पाँच लाख से कम है तो दोस्तों यहाँ पर आपको कोई भी टैक्स नहीं लगेगा। ध्यान रखिएगा दोस्तों, यहाँ पर आपको जो है ज़ीरो टैक्स लगेगा। अगर आपकी बेसिक एग्जम्पशन से यहाँ पर आपकी इनकम ब्याज के साथ अगर मिलकर आती है, Saving Bank Account की ब्याज के साथ मिलकर आती है और अदर इनकम जैसे आपने अगर बिजनेस करती है या सैलरीड पर्सन है या आपकी कोई कैपिटल गेन की इनकम है, हाउस प्रॉपर्टी की इनकम है, इन सभी इनकम को मिलाकर अगर Saving Bank Account का ब्याज जो इनकम आती है वो बेसिक एग्जम्पशन से कम है, यानी ढाई लाख से तीन लाख से पांच लाख से कम है, तो यहां पर आपको कोई भी टैक्स नहीं लगने वाला। दोस्तों ये तो हमने देख लिया एक पहलू। अब यहां पर हम दूसरा पहलू देखते हैं कि आपकी अगर बेसिक एग्जम्पशन से अगर ऊपर चली जाती है लिमिट, यानी आपकी अदर सभी इनकम मिलाकर, बिजनेस इनकम मिलाकर, सैलरी इनकम मिलाकर आपका बेसिक एग्जम्पशन क्रॉस कर देता है, ढाई लाख से यहां पर क्रॉस कर देता है या तीन लाख से यहां पर क्रॉस कर देता है या फिर पांच लाख से यहां पर क्रॉस कर देता है। दोस्तों यहां पर उस केस में आपको टैक्स लग जाएगा। क्या रेट पर टैक्स लगेगा? तो यहां पर सबसे पहले Income Tax स्लैब की बात कर लेते हैं। तो आम नागरिक के लिए जिनकी एज 60 साल से कम है, अगर आप रेसिडेंट इंडिविजुअल है तो उस केस में ढाई लाख तक आपकी नील रहती है। इसी के साथ ढाई लाख से पांच लाख की बात करें तो यहां पर five percent tax rate charge होता है। दोस्तों पांच लाख से यहां पर बात करते हैं दस लाख के लिए, तो यहां पर twenty percent tax rate charge होता है और दस लाख से ऊपर है तो यहां पर thirty percent tax rate charge होता है। यह हमने यहां पर जो है ओल्ड स्कीम के बारे में बताया जिसके अंदर आपको यहां पर जो है रेट लगती है। इसी के साथ अगर आप सीनियर सिटीजन है तो तीन से पांच आपको पांच परसेंट लगेगा, पांच से दस आपको यहां पर ट्वेंटी परसेंट और दस से ऊपर होगी तो उस केस में थर्टी परसेंट लगेगा। और सुपर सीनियर सिटीजन है जिनके लिए पांच लाख तक यहां पर टैक्सेबल फ्री रहने वाली है, यहां पर आपकी इनकम पांच से दस लाख तक की है तो ट्वेंटी परसेंट और दस लाख से ऊपर है तो उस केस में थर्टी परसेंट टैक्स रेट लगने वाला है। तो दोस्तों ये तो हमने ओल्ड स्कीम की बता दी, लेकिन अगर आप न्यू स्कीम के अंदर जाते हैं जहां पर अगर आप एक सैलरीड पर्सन है तो हर साल यहां पर स्कीम चेंज कर सकते हैं, जिसके तहत जो भी आपको बेनिफिट मिलता है, चाहे ओल्ड में जाए या न्यू में जाए, आप जिसमें बेनिफिट मिलता है आप उसमें जा सकते हैं। पर अगर आप एक बिजनेस पर्सन है तो सिर्फ आप एक बार ही इस स्कीम में ऑप्ट कर सकते हो और ऑप्ट आउट कर सकते हैं। इसके बाद अगर आपने एक बार विड्रॉ कर दिया तो उसके बाद यहां पर आपको बेनिफिट नहीं दिया जाएगा। तो यहां पर न्यू स्लैब रेट क्या रखी गई है, तो यहां पर जो न्यू स्लैब रेट है, यानी यहां पर अगर आप न्यू स्कीम में जाते हैं तो ढाई लाख तक नील रहेगी, चाहे वो सीनियर सिटीजन क्यों ना हो, चाहे वो सुपर सीनियर सिटीजन भी क्यों ना हो। तो दोस्तों ध्यान रखिएगा यहां पर ढाई लाख तक आपकी नील रहेगी, ढाई से लेकर पांच लाख तक आपको फाइव परसेंट देना है, पांच लाख से साढ़े सात लाख तक आपको यहां पर दस परसेंट देना है और साढ़े सात से दस लाख तक आपको पंद्रह परसेंट देना है, दस लाख से साढ़े बारह लाख तक आपको ट्वेंटी परसेंट, साढ़े बारह से लेकर अगर बात करें पंद्रह लाख की तो पच्चीस परसेंट यहां पर आपका टैक्स रेट रहेगा और यहां पर पंद्रह लाख से ऊपर अगर जाती है तो थर्टी परसेंट रहेगा। दोस्तों यहां पर ध्यान रखिएगा बजट 2023 के अंदर इस न्यू स्लैब रेट को भी चेंजेस किया गया है जो अप्लीकेबल होगा एक अप्रैल दो तेईस से, यानी अगले फाइनेंशियल ईयर से। तो ध्यान रखिएगा फाइनेंशियल ईयर बाईस तेईस के लिए तो यहाँ पर आपको पुरानी ही जो न्यू, ओल्ड न्यू स्कीम्स थी वही यहाँ पर लागू होगी। तो दोस्तों यहाँ पर एक एग्जांपल देख लेते हैं। तो यहाँ पर मान के चलिए यहाँ पर सालाना ब्याज आपको Interest का Saving Bank Account पर दस हजार रुपए मिल रहा है और आपकी जो इनकम है वो बेसिक एग्जम्पशन लिमिट से ज्यादा है, तो उस केस में यहाँ पर अगर आपकी ढाई लाख से पांच लाख के अंदर है तो फाइव परसेंट टैक्स रेट होगा, यानी दस हजार पर आपको पांच सौ रुपए का टैक्स यहां पर देना होगा। इसी के साथ दोस्तों अगर आपकी यहां पर स्लैब रेट है पांच लाख से दस लाख के अंदर यानी ट्वेंटी परसेंट, तो दस हजार पे ट्वेंटी परसेंट के हिसाब से आपको दो हजार रुपए और इसी के साथ दस लाख से ऊपर है तो यहां पर आपको दस हजार पर थर्टी परसेंट की रेट यहां पर लग जाएगी, जो यहां पर तीन हजार तक का टैक्स यहां पर आपको चुकाना रहता है। दोस्तों इसी के साथ अब आ जाते हैं, बात कर लेते हैं, यहां पर अपने ब्याज तो कैलकुलेट कर लिया, यहां पर टैक्स रेट तो कैलकुलेट कर ली, स्लैब रेट तो कैलकुलेट कर लिया, लेकिन अब यहां पर लोगों को ज्यादा दिक्कत यहां पर तब आ जाती है जब वो Income Tax रिटर्न फाइल करते हैं। तो यहां पर Income Tax अगर आप रिटर्न फाइल करते हैं तो कौन से हेड के अंदर यहां पर आपको ब्याज की इनकम दिखानी है। दोस्तों यहां पर सैलरी के अंदर दिखानी है या कैपिटल गेन के अंदर दिखानी है, बिजनेस के अंदर दिखानी है। तो यहां पर ध्यान रखिएगा, अगर आप एक बिजनेसमैन है या एक सैलरीड पर्सन है तो यहां पर अगर आपकी कोई अदर ब्याज की इनकम हो रही है, Saving Bank Account से इनकम हो रही है, पोस्ट ऑफिस से इनकम हो रही है, ब्याज की इनकम हो रही है, या आपकी इनकम फ्रॉम अदर सोर्सेस में आपको यहां पर दिखाना होगा। तो दोस्तों यहां पर Income Tax रिटर्न के अंदर इनकम फ्रॉम अदर सोर्सेस के अंदर आपको ब्याज की इनकम यानी Saving Bank Account की इनकम यहां पर दिखानी होगी। इसके अलावा यहां पर और भी अदर इनकम दिखती है, जैसे डिविडेंड की इनकम हो गई, या कोई विनिंग आपने करी है लॉटरी, क्रॉसवर्ड पजल से, या फिर आपने फिक्स डिपॉजिट करी है उसका ब्याज मिल रहा है, रिकरिंग डिपॉजिट का आपको ब्याज मिल रहा है। तो ये सभी ब्याज जो आपकी अदर इनकम है वो यहां पर आप दिखा सकते हैं इनकम फ्रॉम अदर सोर्सेस में, जो भी आप आईटीआर फॉर्म फाइल कर रहे हैं जिसके अंदर यहां पर आपको दिखानी रहेगी सर। दोस्तों इसी के साथ अब यहां पर आपको बताते हैं कि एग्जम्पशन और डिडक्शन क्या आपको Saving Bank Account पर ब्याज पर दिया जाता है, तो वो कौन सा सेक्शन है सर यहां पर जो ब्याज पर छूट दी जाएगी। दोस्तों यहां पर सालाना जो भी आप ब्याज कमाएंगे, चाहे वो Saving Bank Account से क्यों ना हो, तो यहां पर आपको सेक्शन एटीटीटी ए के तहत ब्याज की छूट दी जाएगी। दोस्तों यहां पर किन लोगों को छूट दी जाएगी, जो भी इंडिविजुअल, जो भी एचयूएफ है उन्हें ही छूट दी जाएगी। अगर कोई फर्म है, एओपी है, बीओआई है, उन लोगों को छूट नहीं दी जाएगी। ध्यान रखिएगा यहां पर सीनियर सिटीजन को भी छूट नहीं दी जाएगी सेक्शन एटीटीटी ए के तहत, क्योंकि सीनियर सिटीजन के लिए अलग से यहां पर सेक्शन बनाया गया है एटीटीटी बी। दोस्तों आइए यहां पर डिडक्शन की लिमिट देख लेते हैं। तो यहां पर दस हजार तक आपको ब्याज की छूट मिलेगी। तो यानी सालाना पूरे साल के अंदर चाहे आपका एक बैंक अकाउंट हो, एक से ज्यादा Saving Bank Account हो, पोस्ट ऑफिस के अंदर अकाउंट हो, कोऑपरेटिव बैंक के अंदर अकाउंट हो, या किसी भी बैंक के अंदर अकाउंट आपका क्यों ना हो, सभी को मिलाकर यहां पर सालाना जितना भी ब्याज आपको मिलेगा सिर्फ आपको दस हजार तक की छूट मिलेगी। एग्जाम्पल के तौर पर आपको यहां पर पचास हजार का ब्याज मिलता है, आप यहां पर जो है एटीटीटी ए के अंदर डिडक्शन लेंगे तो सिर्फ़ दस हज़ार तक का ही लेंगे। ऐसा नहीं है, सभी बैंकों के हिसाब से यहाँ पर आपको ब्याज की छूट मिलेगी दस दस हज़ार या पोस्ट ऑफ़िस के हिसाब से दस हज़ार मिलेगी, ऐसा नहीं है। सभी को मिलाकर आपकी जो भी ग्रॉस टोटल इनकम आएगी, जिसके अंदर आपकी अदर इनकम भी जो होगी, यानी सैलरी इनकम, बिज़नेस इनकम या रेंट इनकम होगी, उसी के साथ साथ ब्याज की इनकम होगी, तो ये जो ग्रॉस टोटल इनकम निकल के आएगी उसमें से यहाँ पर आपको दस हज़ार की छूट दी जाएगी। दोस्तों इसी के साथ एक और इंपॉर्टेंट बात है, यहाँ पर आपको फिक्स्ड डिपॉजिट के ब्याज की छूट नहीं दी जाएगी। जिनकी एज 60 साल से कम है, जो सेक्शन एटीटीटी ए का यहाँ पर बेनिफिट लेंगे, दस हज़ार तक का डिडक्शन लेंगे, उन्हें सिर्फ़ यहाँ पर जो ब्याज की जो छूट दी जाएगी वो Saving Bank Account के ब्याज की दी जाएगी, ना कि फिक्स डिपॉजिट के ब्याज की दी जाएगी। अगर आप फिक्स डिपॉजिट का ब्याज की अगर छूट लेना चाहते हैं तो यहाँ पर नहीं ले पाएँगे, वो आपके लिए टैक्सेबल होगा। ध्यान रखिएगा, यहाँ पर सिर्फ़ Saving Bank Account का जो ब्याज आपको मिल रहा है, चाहे वो आपको बैंक से मिल रहा है, पोस्ट ऑफ़िस से मिल रहा है, कोऑपरेटिव बैंक से मिल रहा है, कोऑपरेटिव बैंक जो है यहाँ पर कोऑपरेटिव लैंड डेवलपमेंट बैंक, तो यहाँ पर जो भी कोऑपरेटिव बैंक है उनका जो बैंकिंग बिज़नेस से जुड़ी है उनका ही यहाँ पर ब्याज दे रही है पूरे साल के अंदर। यहाँ पर ये तीन लोग जो है, बैंक है, कोऑपरेटिव बैंक है, पोस्ट ऑफ़िस है, इनसे जो ब्याज मिल रहा है उसके आप छूट ले सकते हैं सिर्फ़ Saving Bank Account के Interest की दस हज़ार रुपए तक। इसी के साथ आइए यहाँ पर बात कर लेते हैं सीनियर सिटीजन के लिए। तो यहाँ पर हमने आपको बता दिया एटीटीटी ए जो है वो यहाँ पर नॉन सीनियर सिटीजन के लिए दस हज़ार तक का डिडक्शन आपको ब्याज पर मिल जाएगा। लेकिन अगर आप सीनियर सिटीजन है, आपकी एज साठ साल से ज्यादा है और अगर आप रेसिडेंट है तो यहाँ पर आपको जो है पचास हज़ार तक की छूट मिलेगी। दोस्तों किन लोगों को मिलेगी? वही जो इंडिविजुअल है, जो सीनियर सिटीजन होगा, जिसकी एज साठ साल से ज्यादा होगी। यहाँ पर आपकी जो ब्याज की इनकम है, चाहे Saving Bank Account से क्यों ना हो या फिर फिक्स डिपॉजिट से भी क्यों ना हो, ध्यान रखिएगा एटीटीटी ए के अंदर आपको सिर्फ Saving Bank Account का ब्याज की छूट मिलती है, लेकिन एटीटीटी बी यानी सीनियर सिटीजन के लिए यहाँ पर अगर फिक्स डिपॉजिट का भी ब्याज है और सेविंग Interest का भी ब्याज है तो इन दोनों पर छूट मिलेगी। कितनी मिलेगी, कितना डिडक्शन मिलेगा? तो यहाँ पर जितना भी एक्चुअल Interest आपका निकल कर आता है और fifty thousand whichever is lower यहां पर अलाउड किया जाएगा। मान के चलिए आपका चालीस हजार ब्याज निकल के आता है तो यहां पर आपको पचास हजार नहीं बल्कि चालीस हजार तक की छूट दी जाएगी। लेकिन अगर आपका ब्याज जो है पचास हजार से ऊपर यानी समझ लीजिए एक लाख निकल के आता है तो उस केस में सिर्फ पचास हजार तक का ही डिडक्शन मिलेगा और बाकी के पचास हजार पर आपके Income Tax स्लैब रेट के हिसाब से यहां पर टैक्स लगेगा। अगर आप पांच परसेंट में आते हैं तो पांच परसेंट के हिसाब से, बीस परसेंट में आते हैं तो बीस परसेंट के हिसाब से, और अगर आप थर्टी परसेंट की स्लैब रेट में आते हैं तो उस केस में थर्टी परसेंट के हिसाब से यहां पर आपको टैक्स चार्ज होने वाला है। दोस्तों इसके अंदर एक और इंपॉर्टेंट पॉइंट है, कोई भी पार्टनर हो, कोई भी मेंबर हो किसी भी फर्म का, एओपी का, बीओपी का, अगर ये लोग यहां पर डिपॉजिट करते, फिक्स डिपॉजिट करवाते तो इनको यहां पर कोई भी डिडक्शन अलाउड नहीं किया जाएगा। यहां पर सिर्फ रेसिडेंट इंडिविजुअल जिसकी एज पचास साल साठ साल से ज्यादा है, जो सीनियर सिटीजन है, उनको ही पचास हजार तक का यहां पर डिडक्शन अलाउड किया जाएगा। इसी के साथ यहां पर एक एग्जांपल के तौर पर देख लेते हैं तो तीन लाख की यहां पर आपकी बिजनेस इनकम है, जो पर्सन है वो यहां पर सीनियर सिटीजन है, इसी के साथ यहाँ पर रेंट की इनकम एक लाख रुपए तक आ जाती है आपकी, और यहाँ पर जो है पचास हजार की कोई अदर इनकम है और पचास हजार की आपकी फिक्स डिपॉजिट इनकम है, यानी टोटल इनकम आपके निकल के आती है पांच लाख रुपए। तीन लाख तो आपकी बिजनेस इनकम हो गई, एक लाख रुपए आपकी रेंट इनकम हो गई, पचास हजार आपकी फिक्स डिपॉजिट की इनकम हो गई और पचास हजार कोई अदर इनकम होती है। तो यहां पर पांच लाख पे आपकी टोटल इनकम यानी ग्रोस टोटल इनकम निकल के आती है, जिसके अंदर हम अगर एटीसी के अंदर निवेश करते हैं, जैसे कि हम लाइफ इंश्योरेंस पॉलिसी या फिर कोई सुकन्या समृद्धि योजना के अंदर, सीनियर सिटीजन सेविंग स्कीम के अंदर निवेश करते हैं, तो यहां पर हमें डेढ़ लाख तक की छूट मिलती है। पीपीएफ अकाउंट हो गया और भी अदर यहां पर होम लोन हो गया, रिपेमेंट करते हैं तो उसके अंदर डेढ़ लाख तक की छूट मिलती है। तो यहां पर पांच लाख में से डेढ़ लाख आप कम कर सकते हैं। इसी के साथ पचास हजार का एडिशनल यहां पर एटीटीटी बी के अंदर आप डिडक्शन ले सकते हैं, यानी दो लाख तक का बेनिफिट यहां पर आप जो डिडक्शन लेकर आप अपनी इनकम को तीन लाख तक कर सकते हैं, जिससे आपको कोई भी टैक्स नहीं लगेगा, क्योंकि आपकी बेसिक एग्जम्पशन तीन लाख ही निकल के आती है। तो दोस्तों ध्यान रखिएगा, यहां पर जो पचास हजार है वो आपकी ग्रोस टोटल इनकम में से यहां पर माइनस कर देगा, लेकिन ये जो पचास हजार है वो यहां पर आपकी जो Interest इनकम है उसके हिसाब से देखा जाएगा कि Interest इनकम अगर आपकी पचास हजार से ज्यादा तो ही आपको पचास हजार का डिडक्शन दिया जाएगा, अगर Interest इनकम चालीस हजार है तो उस केस में चालीस हजार का ही डिडक्शन आपको यहां पर दिया जाएगा। दोस्तों अब आ जाता है अपने इंपॉर्टेंट पॉइंट पे, तो क्या यहां पर टीडीएस डिडक्ट किया जाएगा Saving Bank Account के ब्याज पर? तो दोस्तों यहां पर बैंक द्वारा कोई भी टीडीएस डिडक्ट नहीं किया जाएगा, यानी सेक्शन 194 ए के तहत अगर यहां पर आपको ब्याज मिल रहा है, जो Interest मिल रहा है, अक्रूड Interest मिल रहा है, उस पर कोई भी टीडीएस डिडक्ट नहीं किया जाएगा। दोस्तों ये बात जो है Income Tax धारा के अंदर 194 के ए के अंदर यहां पर दी गई है। इसी के साथ दोस्तों ध्यान रखिएगा, यहां पर अगर आपका एनआरओ अकाउंट है, अगर कोई एनआरआई है तो टीडीएस यहां पर थर्टी परसेंट रेट के हिसाब से डिडक्ट किया जाएगा, लेकिन अगर यहां पर Interest अक्रूड हो रहा है एनआरई अकाउंट के अंदर तो उस ब्याज पर कोई भी टीडीएस डिडक्ट नहीं किया जाएगा। तो दोस्तों ध्यान रखिएगा, Saving Bank Account पर कोई भी टीडीएस डिडक्ट नहीं किया जाता। आपको खुद से ही, अगर आपकी जो यहां पर Interest की ब्याज की है साठ साल से कम है, दस हजार से ज्यादा की है, तो उस पर आपको खुद से ही टैक्स देना होगा। और अगर आप सीनियर सिटीजन है, पचास हजार से ज्यादा का ब्याज है, तो आपको खुद से ही यहां पर टैक्स देना होगा। सरकार इस पर कोई भी टीडीएस पहले से डिडक्ट नहीं करती है। तो दोस्तों इसी के साथ ध्यान रखिएगा, यहां पर अगर आपका Saving Bank Account का ब्याज आता है तो यहां पर अगर आपने मल्टीपल अकाउंट खोल के रखे हैं, जिससे आप समझते हैं कि मल्टीपल अकाउंट में अगर हर, हर एक बैंक यहां पर दस हजार तक ब्याज देगी तो यहां पर हमें कोई भी टैक्स नहीं लगेगा, ऐसा नहीं है दोस्तों। क्यूमुलेटिवली दस हजार की यहां पर लिमिट रखी गई है जो नॉन सीनियर सिटीजन है, बट अगर आप सीनियर सिटीजन है तो यहां पर पचास हजार की लिमिट रखी गई है। ध्यान रखिएगा, यहां पर दस हजार की जो लिमिट रखी गई है जिसके अंदर सिर्फ सेविंग अकाउंट का ब्याज ही कवर किया गया है, लेकिन सीनियर सिटीजन का जो यहां पर पचास हजार की लिमिट है जिसके अंदर Saving Bank Account का, आरडी का या फिर फिक्स डिपॉजिट का भी ब्याज यहां पर जो है कवर किया गया है।
तो दोस्तों, अगर यहाँ पर आपकी बेसिक एग्जम्पशन लिमिट से ज्यादा ब्याज नहीं जाती, इनकम नहीं जाती, टोटल इनकम नहीं जाती, ग्रॉस टोटल इनकम नहीं जाती, तब तो आपको कोई भी टैक्स नहीं लगेगा। जो भी आपको डिडक्शन है वो भी आपको मिलेगा, इसके अलावा भी कोई टैक्स नहीं लगेगा। बट आपकी बेसिक एग्जम्पशन से ज्यादा चली जाती है जो हमने आपको बताई थी, तो यहां पर आपको टैक्स लग जाएगा। लेकिन कब लगेगा? जब आपका दस हजार या पचास हजार से ऊपर अगर यहां पर ब्याज चला जाता है तो उस केस में यहां पर आपको टैक्स रेट वाइज यहां पर ब्याज लगेगा। इसी के साथ कोई भी टीडीएस यहां पर आपका चार्ज नहीं करने वाली है बैंक। डिडक्शन यहां पर आपको एटीटीए और एटीटीबी के तहत यहां पर दिया जाएगा। आज के इस वीडियो के अंदर हमने डिटेल कवर करने की कोशिश करी है Saving Bank Account के ब्याज की। तो मैं समझता हूं कि आपको ये वीडियो कंप्लीट वीडियो आपने देखा होगा और ये पूरी की पूरा यहां पर जो टैक्स लाइबिलिटी है, Income Tax है, टीडीएस है, यहां पर Income Tax में आपको कहां दिखाना है, तो ये पूरी की पूरी डिटेल हमने जानकारी यहां पर देने की कोशिश करी है। तो आज का वीडियो अगर आपको पसंद आए तो चैनल को लाइक और सब्सक्राइब जरूर करिएगा, ज्यादा से ज्यादा शेयर जरूर करिएगा। धन्यवाद।